आपको जान कर बहुत हरानी होगी कि संधिया तोपनो हत्या कांड में संधिया तोपनो को हॉस्पिटल कौन ले जाए गया था? हम आपको इस्क्रुज भबर देंगे सबसे पहले स्वागत है जंचन की आवाज जीएन भारत में आपको जानकर वागई में बहुत हरानी होने वाली है कि जब संधिया टोपनो को जब मारा गया उनकी हत्या की गई जब उनको 100 मिटर घसीट का रौंदा गया हमने कल आपको एक वीडियो दिखाया था साइट पे जाके ग्राउंड रिपोर्ट हमने आपको दिखाया था कि किस सरीके से उनको घसीटा किया था क्या वहाँ का महौल था यह सब बताया था आज exclusive ख़बर हम आपके सामने लेकर उपस्तित है और हम आपको बताएंगे कि कैसे एक कार आपको पता दे दो पश्यू तस्तर थे एक वैन में पिक अप वैन था जिन्होंने संध्या टोपनों को मारा था और एक पीछे कार वाइड कलर का ओल्टो चल रहा था जिसमें आठ पशु तस्तर बैठे हुए थे वो ये देखने के लिए बैठे हुए थे आगे पीछे वो चल रहे थे कि कहीं उन लोगों को कोई पुलिस ने रोक न ले आगे पुलिस है या नी पीछे पुलिस है या नी तो कहीं ने कि पिक अप वैन के आगे पीछे वाइड कलर को आल्ट ग्रफ्तार कर लिया है और जब इनसे अग्तम कड़ी से पूस्ता चुई तो तीनों ने मिल कर बताया पुरा डीटेल बताया कि आखिर उस रात क्या हुआ था और कैसे हमने संध्या आर्टोपनो का मडर किया इसी अक्रब में उन्हों ने ये बताया कि हम उडिसा के गाउं से आ रहे थे राजशी के काटा टोली में कोई महमूद है महमूद का बूचड खाना है वहाँ पर हमें ये पशु जो है सप्लाई करना था कुल मिला के आठ पशु थे जिसे हमें पीकप वैन में रखा और हम जाने लगे रास्ते में बसिया के जो थानेदार और थाने वाले है लेकिन इन लोगों ने आपको बता दे कार के अंदर नाजीर और साजित थे उन दोनों ने डिसाइड कर लिया था कि हमें रोकना नहीं है किसी भी हाल में उन्होंने बसिया का जो जिते बैरिकेट्स लगे हुए थे उन सब को तोड़ते हुए बाहर निकल गया उसके बाद पहुँचे तो तोरपा थाना के लोग चिला रहे थे रोकने के लिए उनको भी नजर अंदाज करते हुए वो आगे निकल गया उससे आगे जब निकले तो हुलूंडू के पास एक हाईवा बाहर खड़ा था रोट पर पुलिस नहीं खड़ा करवाया था इनको रोकने के ल है कि आप रुख जाईए लेकशन दोनों ने अपस में यह 있으니까 कर लिया था कि हम दोनों ने-एक पुलिस को सामने फीए कबूला है कि हम दोनों ने डिसेट कर लिया था यह हमें गाड़ी जो है को निकल के रिंग रोड के रास्ते उन्हें काड़ाटोली पहुंचता था आपको जानकर अब यहां पर हैरानी होगी कि पीछे जो ओल्टोकार आ रहे थे उसको पुलिस ने रुकवाई पुलिस ने यह सोचकर रुकवाई कि यह नॉर्मल ओल्टोकार है इससे हम संध्या को र रिंस पहुंचाया अपने ओल्टोकार में बैठाकर और जब रिंस पहुंचाया जब एड्मिट होगे संध्या उसके बाद यह फॉरण भाग निकले तो अब यहां से कहानी में नया मोड़ी आ रहा है कि पुलिस जो है राची में चप्पे चपे पर उस ओल्टोकार को ढू बहुत बड़ा एक तस्तरी जो है अनिमल ट्राफिकिंग जो है इसमें बहुत बड़ी सफलता मिलेगी पुलिस को राची के असल से कौशल किशोर ने भी इंफॉर्मेशन दिया है एक लिडिंग न्यूस पेफर को कि हम एक तीन लिडिंग जो थानेदार है और थाना तीनों शेहर में एनिमल ट्राफिकिंग इसी तरह लगाम लगाना है संध्या के शहादत को जाया नहीं होने देंगे ऐसी तमाम ख़परों के लिए आप देखते ही जिन भारत धन्यवाद अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें